Hello everyone, दोस्तों, CET exam के लिए बस कुछ दिन बचे हुए है, और I know कि ये बच्चों के लिए बहुत एक surprising notice था, एक announcement था कि आपको CET exam देना कमपल सरी महाराष्टर में, किन course के लिए अगर आप BBA कर रहे हो, अगर आप BCA करना चाहते हो, अगर आप BBM करना चाहते हो, या BMS करना तो अब इस exam से related study plan क्या होना चाहते है, क्योंकि कोई भी specific reference book इसी exam के लिए अवेलेबल नहीं है, और ये बहुत genuine problem है, तो बच्चों के मन में यही होती कि सर कि कि किस चिज़ा तरह से manage करें, अभी तो board exam खतम हुआता सर, है ना, छुट्टियों का माहोल था, यसे लगा कि अब मजे करेंगे, लेकिन suddenly ये वाली चीज़ आ गई, अब क्या सरम away जाए, क्या pricing बिना पड़े, asking criteria क्या होगा, क्या चीज़े matter करेंगी, बहुत सारे सवाल के जवाब लेके दोस्तों, इस वीडियो में जुटा हूँ, ठीक है, जादा classes की बात में नहीं कूरूँगा, already म हमारे mass के कुछ demo lecture आप तक बहुत चुके है, क्योंकि mass ही crucial subject है, मैं वही बताने वालों कि कैसे इसको deal करना है, क्योंकि बच्चों को 11-12 mass नहीं था ना, उनके लिए reasoning वाला चीज़ बहुत ज़ादा दिमाग का रही कर रहा है, और उसमें actually, ये सब बतावगा मैं आपको, कि क्या सीनना सबसे बड़ा problem ही है सर, कि हमको 90 minutes दिये है, 90 minutes दिये है, और कितने questions solve करने है, 100 questions solve करने, 100 questions in 90 minutes, खले computer base होगा, आपको center पे जाना है, ये सारी चीज़े है, आपको सब update दूगा, आप आगे सब बतावगा मैं, तो सर अब देखिए, 90 minutes में 100 questions, मतलब 1 minute भी नहीं मिल है, और बच्चा तो 2-2 minutes वहाँ पे खतम कर रहा है, और अगर यहाँ पर 30 questions को ही 50-60 minutes दे दिये, तो बागी paper का solve करेगा, सर, मैं सको solve करने को, क्या हो paper देगा, ये सब चीज़े में बताओ का, पहले सुनिए, आप अगर बिना structure, जैसे 12 में मैंने आपका help किया था, दोस्तो ये तो मैं सब को ही बता सकता हो, जिन बच्चों नहीं के crash batch join किया है, CET का उने भी, और overall जिने पढ़ना है, सर, आप समझे, आपको guidance होना बहुत जरूरी है, आपको जहां जाना है, पहले उस exam का pattern पता है नहीं, किसी को भी नहीं पता, पहली बार तो exam आ रहा है, और पहली पाते में बताने वाला हो, आपना होब 11 April ये last date है, आपने वो registration form भर दिया होगा, website उनकी है, मैं आपको बहुत भी दिखाता हूँ, ये देखे, इस website पर जाना है आपको, और registration fees वगरे देखो, या पर आपको ये दिखी रहा होगा, 1800 basic details है, जैसे website पर पहुचोगे, आपको सारी चीज़े वहाँ पर मिल जाएगे, www.mahacet.org, जैसे ये website आप वहाँ पर जाओगे, तो आपका registration हो जाएगा, या करना पड़ेगा आपको जो भी है, अब सर सीन के है, देखो, हमेरा 40 marks के लिए पढ़ने का तरीका बता रहा हूँ, 40 marks के लिए English language है, ठीक है, मतलब 40 questions आ देते हैं, अपना जो demo भी दिए, इसी के दिए, तो कि सर ये तो कोई भी करवाले, ये चीज़ तो हो भी जाएगी, general knowledge and awareness, सर पंदरा question आने वाले, अब पढ़ने का तरीका भी बताओगा, या teachers की सिसाफ से पढ़ा रहे, वो भी में समझाओगा, आप आपना इसको बहुत से सुनिए, और सर पंदरा मार्ट से लिए computer basics आने वाला है, अब मुझे बताओ बेटा, आप क्या करोगे, पहले तो मैं strategy structure बताता हूँ, ध्यान से देखना है, अब सब दोग ध्यान से सुनिए, अगर आपको अच्छा score करना है, अच्छा passing क्या होता है, सर वो बता दोना, बहुत बच्चों के मन में यही सवाल रहेगा, सर पासिंग का क्या सिन है, देखो यहाँ पर आपको एक marks भी आगया है, तो भी चलता है, यहाँ पर ऐसे क्यों स्पेसिफिक शीज नहीं, कि आपको 35% चाहिए, और फिर यह क्यों ले रहे हैं, इसलिए ले रहे हैं, कि पहले मतलब किसी बच्चे को अगर 99 आ गया 100 में से, और उसको जो कॉलेज ची है, और वहाँ पर लिस्ट क्लोज होती है, सपोस 95 पे, तो उसका नंबर पहली लिस्ट में लग गया, लेकिन किसी स्टुडेंट को 90 मार्क्स मिले थे, लिस्ट तो क्लोज हो गई 95 पे, तो उसको उस क मैं कोई भी कॉलेज से कर लो गया, मेरे नजजिक का ये कॉलेज है, और मुझे पता है कि दो मार्क्स भी आए ना तो भी एड्मिशन मिल जाएगा, ठीक है भी, ये तो एक फॉर्मिलिटी एक कर लो फिर, लेकिन आपको चे कि नहीं सर में, मुंबई पूने, मतलब या हमार एरिया मिनासिक में कोई अच्छा कॉलेज है, जहाँ पर हमें पता है कि सब बच्चे उधर ही आने वाले, और फिर लिस्ट तगड़ा लगेगा, तो इसलिए यहाँ पर पासिंग ऐसा कुछ नहीं कि तुम फेल होगे, तुमको बस एक्जाम को जाके बेटना है, अच्छी अच्छा दिमाग से सही चीज़े लॉजिकली पढ़के, आपको अच्छा स्कूर आएगा, तो प्रायरिटी में आपको अच्छा कॉलेज मिल जाएगा, यह क्लियर हो गया, पासिंग का कोई टेंशन नहीं, सिप अच्छे से अच्छा स्कूर आपको उन्हों की लाने का प् 30 मार्क्स है, उसके बाद जो आपका करेंट अफेर है, जनरल नौलेज, 15 मार्क्स है, और यहाँ पर आईए, आपका जो कंप्यूटर कंसेप्ट है, यह 15 मार्क्स है, बच्छे बुलते है, रिवा सर, यह तो बहुत सिंपल है, यहाँ पर तो आई जाएगा, देखो टाइन क करने हैं, यही प्रॉब्लम आ रहा है, बाकी प्रॉब्लम ने सर, यह इसी को अगर मैं 170, 90, 200 मिनित देता ना, आप आराम से कर लेते, बट यह competitive exam का, यह सीनी ही होता है, कि यह चाहते कि आप कम से कम टाइम में बहुत जादा एक्ट और देखो, आपको आगे जाके जॉब च चाहते कि आप भी मैनद करो, उस लेवल पर आओता कि आप उधर compete कर पाऊ और आपको job भी मिल पाए, यह पहला पहला लेवल है आपका, सर मैस मेनस बहुत बच्चों की लगी है, तो क्या 30 माक शोड़ दे क्या नहीं, कुझ ऐसे बच्चे जिनने सर, प्लस, माइनस, विदा कबर करोगे, इंग्लिश, फिर current affair, लेकिन current affair में क्या-क्या बात है सर, बहुत सारी चीज़ है, उन्होंने कुछ sample question दिये, बहुत simple ही लगे वो, लेकिन paper में वैसे नहीं आए तो, वैसे आगे तो मज़ा है, लेकिन उसकी लिए भी पढ़ना पड़ेगा, सर, computer concept, structure बता रहा क्लास, हम लोग, आपको देखो, वे due respect जिन बच्चों ने fees भरा, और हम अगर सब YouTube पे free डाल देंगे, तो उन बच्चों के साथ तो क्या ही free justice है, और पहली बात, अगर मेरा होता तो मेरे तो ऐसे ही करता, लेकिन अभी जो टीम हमने लिए, उन्होंने उतना मेहनत किया, इस यह करने जाओगे, सर मैं पूरा concept पढ़ता हूँ, हाँ, कितने दिन भेटा तेरे पास, 40-50 दिन है, तो सिफ concept पढ़ते रह जाएगा, और फिर MCQs आएगा, तो अधर दिमागी नहीं चलेगा, अब तुम्हें अपने brain को train कैसे करना, MCQs based, करीब-करीब सर 15 marks के लिए 500 से ज मारी टीम तो उस पर काम कर रही है, वो तो करवाने वाली, लेकिन आपको structure बता रहा हूँ, बहुत easy होने वाला है, बहुत easy होने वाला है, बहुत simple होने वाला है, लेकिन उसके लिए, प्राइमा फेसी आपको MCQs based पढ़ना पढ़ेगा, वो ज़रूरी है, यहाँ पे 15 में स 15 स्कोर कर सकते हो, लेकिन सर, अब वो टाइम नहीं जब आप computer का पुरा book पढ़ो, stop copy सर, हाँ, मस्त है, यह computer में इसको memory बोलते है, नहीं भई, सीधा MCQs based पढ़ना है तुम्हे, MCQs based पढ़ना है, उसके concept को clear करना है, क्योंकि तू जैसे question आए, answer क्लिक हो गया, जैसे question आए यह में नहीं बोल रहा हूँ, हमारे teachers ने जो हमें का है, कि सर हम इतना करवा देंगे, बात खतम हो जाएगी, करके, everyday 30 minutes, enough, 50 days, game over, यहाँ पर आप स्कोर कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर पढ़ना पढ़ेगा, यहाँ बोलना जै मातादी करके आएगे, वहाँ पर आपको थोड आपका प्लाइन कर पाओगे, जिनको ऐसे लग रहा है, सर, ठीक हमें नहीं लगाने classes, जो भी है, इसमें कोई कंपल चाने क्या, नहीं, लेकिन आपको यह तो पता होना चाहिए, कि यह बच्चे कर क्या रहे, या जो कर रहे हूँ, उनको यह तो पता चाहिए, कि 10 से करना है सर, देखो करन्ट अफेर, अब आप लोगों को ऐसे कोई बात नहीं कि इसे कोई टीचर ही पढ़ाएगा, या करन्ट अफेर में मेरे को बताओ, उन्होंने कुछ बेसिक क्वेश्चन दिये थे, डेमो क्वेश्चन, मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे आई है, कहाँ पे स से कुछ ग्वेश्चन, टेली बिसिस पे 20-30, यह क्वेश्चन निकालना है, टीचर्स का रोल क्या रहेगा यहाँ पे, क्या आपको बताए, वो बार-बार चीज़ों को रिपीट करवाए, याद करवाए, कि बेटा, इंपोर्टन है, इसको ध्यान दे, उस पे टेस ले, त बच्चों को करवार है, लेकिन आपने तो अभी तो कुछ सोचा ही नहीं, सर, कुछ चादू ही नहीं किया है, तो उस पे आप ज़्यादा फोकस किए, जोस्तों कि यहीजी ली मार्क्स मिलेंगे, देखो, यह उन ही के, माला, आपके सीटे एक्जाम दूश डेमो विजिट सम फेमस सी बीचेस इन इंडिया, तो कहां पर विजिट करना चाहिए, जहां पर समंदर, सी बीचेस, बीचेस है, बोलो, सर, तो यहां पर आपको कितना सिंपल था कि गोवा, लेकिन, सर, इसके लिए, अभी तो मैंने बताया, इन में से कोई क्वेश्चन आया, त जब यह इन बच्चे, जो बच्चे कर रहें अपने किसी एक है, तो वो अभी पाच एप्रील के बाद, एक घंटा तो उसी पे उनको इंपोर्टेंट एमसी क्यूजी करवाने बब करवाये जाने वाले, आप सेल्प स्टेड़ी करने वाले बच्चे, वो अरेंज, देखो मैंने कहा न, डाटा अगर यहाँ पे होता तो उसी शेयर की जा जूकी होती है, लेकिन बाकि 10-15 लोग अगर महनत कर रहें तो उनका भई, जो भी है, मतलब 6-7 तो अब अभी प्रेजेंट पर है, बाकि indirectly support में है, ऐसे करके इतने लोग अगर आपके लिए महनत कर रहें, तो competitive world में रहने के लिए आपको इतना महनत तो करना ही है सर, अब क्या करें, अपने हाथ में तो कुछ था नहीं, ही कै सर, ओके सर, और मैं कुछ बाते बताता हूँ, तो ये तो clear हो गया सर आपका, सर इंग्लिश में हम कैसे कर सकते हैं, जर आप हमें बताओ न, रिख वेड़ा सर, इधर ही टाइम जाएगा, बाके grammar, sentence, completion, synonymous, ये इसमें ज़्यादा phrase, ये सब ये सब इसमें मुझे नहीं लगता ज़्यादा बग जाएगा, लेकिन आपको passage read करना है, और passage के basis पर question देना है, तो क्या expected है कि आपका reading थोड़ा fast होना चाहिए, आपका analytical skill, कि आप कितना बज़ रहे हो, फटा-फट पढ़के और फिर question, तो पहले question पढ़ लेने के और फिर उपर जाने का, आप पर उसका पढ़ते का answer मिल रहा है, नहीं तो सर, दस मिनिट घला दिया, इंगलिश का paper आपने दिया है, बहुत बच्छों का 12 में इंगलिश का paper complete नहीं हुआ, तो सर पैसेज से एकदम आराम से पैसेज रीड कर रहे है, तो आपका सबसे बड़ा, सबसे crucial role होने वाला है time management, आप को होगे सर, study plan में आप हमको लगा कि आप हमेना question बता दोगे, अरे भई, question में वही कह रहा हो कि ये कोई book अगर available हो तो मैं बता नहीं देता, जो teacher यहाँ पे, मत पुरा game आपके attitude के कि आप कितने फटाफट फटाफट चीदों को सही डंग से लेते हो, अब भी से पढ़ना चालो करते हो, lightly मत लो, सर पढ़ना कितने घंटे, मतलब यह तो ठीक है, आपने बता है, सर और मैडम धरा ध्यान दीजिए, मैं अगेन आपको एक disclaimer दे दू कि यह आप लोगों को मैं नहीं कह रहा हो कि आप API फिर class लगा लीजे, लेकिन ना बेटा, यह आप अगर बोलो, ठीक है सर, हम तो self कर रहे है, लेकिन आप क्या कर वा रहे है, आपकी team क्या कर वा रही है, बट obvious है, तो हम भी उतना कर ले घर पे, सुन दोस्तों, अभी तो आपने देखा रहेगा कि हम, क्योंकि reasoning, यह जादा महनत लगेगी, जिसमें percentage है, वो digital sum वाला concept है, जो दो lecture हमने दिया आपको, उस पे देड़ घंटे का lecture compulsory चल रहा है, साड़े 6 से 8, one and half hour, practice करना है सर, और ऐसे नहीं, फिर उनको extra कुछ question दिये जाएंगे, तो वो करेंगे, तो य यह तो simultaneous practice हो सकता, इधर ही अच्छा score हो जाए, फिर सर, minimum one hour English चलेगा, तो यह धाई घंटे हो गया, सर, 30 minutes आप पकड़ लो current affair, और 30 minutes आप पकड़ लो, क्या सर, आपका computer 30 to 40 minutes, तो आप देखो कि average 5 April के बाद student CET के लिए कितना पढ़ने वाला है सर, everyday, हाँ बेटा, everyday वो करी और आप अगर self study कर रहे हो, आपने कुछ नहीं चालो किया, तो आपको structure बनाना पड़ेगा, अब आपको कि सरे काम करो ना, सब चीजी free पे डाल दो, मैं यह वही का ना दोस्तों, कि अगर 12 में आपको अवलब दे को बोलने वाले बहुत रहता है, कि अरे हा, यह आईसा, व वो आपके लिए मेहनत करें, वो इतना time दे रहे, मैंने 12 में तो आपको कर रहा था, जब मैं अकेला था, तो वहाँ पे और आप pay करोगे, तो आप बेठोगे और आप पड़ोगे, और सर यह नहीं किया, तो क्या हो जाएगा, देखो बेटा, यह उन बच्चों के लिए था कि वो time दे रहे, तो कोई भी बंदा time के बदले में कुछ तो reward मागता है, और ऐसे नहीं कि आपको कुछ नहीं, यह guidance अगर नहीं देना होता, तो यह चीज तो बच्चों को ही दी जाती न, जो भी batch join के है, आपको मैं कह रहा हूँ कि आप हलके में मत रही है, अभी भी ऐसा कुछ बच्चों का attitude ऐसा आता है, जै माता दिगर के आएंगे, आने दो, कितना MCQs है न, वो कितना मिनट दे रहे, 90 मिनट दे रहे, ठीक है सर, हमको पता है, इसे चार option रहेगे, अकड़ बंबे बो, हमने पहले यह किया, फिर यह टिक करेंगे, फिर सर, यह टिक करेंगे, करने वाला केसे भी करेगा, तुक्य मार के सर, लेकिन जिने अभी seriously पढ़ना है, वो इस सिदा हिसाब से शुरू करें चीज़ों को, कुछ question सब नहीं, लेकिन at least कुछ portion आपको भी, कुछ न कुछ लेवल पर help की जाएगी, थोड़ा बहुत आपको दिया जाएगा, लेकिन सब नहीं दे सकते हैं, जो बाखी बच्चों को मिल रहा है सर, उसका एक, बोलते हैं कि एक contractual मेरा भी एक limitation है, लेकिन पढ़ना शुरू कीजे दो तो, एक सही mindset से पढ़ी, अभी भी और इस चीज़ के बताओ, ये mass जो दिन को difficult जा रहा है, उसके बारे में बात करता हूँ, ये ही सवाल रहेंगे, सर इसका कैसे करना है, मैं आपको बताओ ना वेटा कि एक सबसे बड़ा scene क्या है, कि mass पहले तो थानी और बच्चे एक देर साल से इस चीज़ के लिए पढ़ते है, CET exam के लिए, रोज practice करते हैं, अब आपके पास time कम है, और उस कम time में आपको इतनी question आने वाले हो सकता है, simple है, एक बार आप पढ़के तयार रहो, तो जो भी BBA, PCA, BMS, BBM करने वाले student है, I hope आपको ये video useful रहा होगा, आपको कम से कम 3-4 घंटे पढ़ना है, अभी से वो 40-50 दिन अगर आपको अच्छा score करना है, तो अगर आप अभी बहुत relaxed mode में हो, एक ही घंटा कुछ तो कर रहे हो, फिर देख रहे हो, तो इतना धीरे-धीरे कई से चलेगा, पेटा, तो दोस्तों, मैंना, मिस लिड नहीं करना चाहता, मिस गाइड नहीं करना चाहता, कि आराम से एक subject नहीं, एक दिन कर ले, फिर दूसरा subject दूसरे इन कर ले, इसका revision कब होगा, every subject आपको हर दिन तो चाहिए, थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा, तब जा क्यों अच्छा score आप कर पाऊगे, नहीं तो सर, 30-40 लाना है, तो आराम से चलते रहे हैं, फिर देखो, apply करो, जो college में मिलता है, ठीक है, donation भरना है, तो ठीक है, मैनत कर लो, जो होगा देख लेंगे, उसका कोई tension है, लेकिन आप मैनत करना मुझ छोड़ो से, वो तो जिन्दे का पार्ट है, ओके दोस्तों, तो I hope आपको ये थोड़ा बहुत useful रहाऊगा वीडियो, तो CET वाले students, अपना best है, बाकी तो कोई नहीं, परवाला है आपके साथ, जो बाबाई, take care जाहिं, जाहिंगा